नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे UVP 1.5 vaccum pump के बारे में। मैं आपको यूनिवर्ल्ड कंपनी के इस वैक्यूम पंप का तमाम टेक्निकल डाटा बताने की कोशिश करूंगा तथा आप दोस्तों ने जो इस वैक्यूम पंप के बारे में अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ताकि आप अपने लिए वैक्यूम पंप का चयन करते वक्त जो पंप आप खरीदना चाहते हैं उसके बारे में जो भी नकारात्मक व सकारात्मक बातें हैं वो आप जान पाएँ। इससे पहले भी मैंने कई वैक्यूम पंप के ऊपर वीडियो बनाए हुए हैं जिन्हें आप लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा ताकि मेरा हर नया वीडियो आपको तुरंत मिल जाए। तो दोस्तों यह कंपनी कहती है कि UVP 1.5 vaccum pump नवीनतम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए इस पंप का निर्माण किया गया है ताकि आप इसका उपयोग करते हुए एक अच्छा वैक्यूम प्राप्त कर सकें। आप इसका उपयोग एयर कंडीशनर, फ्रिज, ऑटोमोबाइल तथा अन्य रेफ्रिजरेशन उपकरणों पर सुगमता से कर पाएंगे। आप इसे CFC लगभग फेज आउट हो चुका है दोस्तों, HCFC व HFC रेफ्रिजरेंटों पर आसानी से कर सकते हैं। CFC जो रेफ्रिजरेंट है वो लगभग फेज आउट हो चुके हैं और इसका उपयोग आप mineral oil, ester oil, alkylbenzene oil तथा PAG oil के साथ यह पंप सुगमता से कार्य कर लेता है। इसका डाटा जानने से पहले इसके कुछ मेन फीचर हैं जो कंपनी बताते हैं उसे हम जानेंगे। आप वीडियो में देखते रहिएगा, मैंने इसके वो फीचर आपको एक्सप्लेन किए हैं। सबसे पहले मैं आपको इसका मेन डाटा बता देता हूं। दोस्तों यह 1.5 CFM तथा 40.5 लीटर प्रति मिनट कैपेसिटी के साथ वाला वैक्यूम पंप है। यह 2 स्टेज रोटरी वैन पंप है। 38 माइक्रोन तक की कैपेसिटी के साथ यह वैक्यूम कर सकता है, ऐसा कंपनी का दावा है। और इसके जो फ्लेयर हैं जिसे हम चार्जिंग लाइन कनेक्ट करते हैं 1/4 और हाफ के इसमें आपको मिलेंगे। थर्मल ओवरलोड प्रोटेक्शन दोस्तों इसका 1.4 HP है। वोल्टेज रेंज 110 वोल्ट और 220 वोल्ट 50 से 60 एच पर आपको यह उपलब्ध होगा। ऑयल कैपेसिटी जो ऑयल इसके अंदर आता है 140 मिलीलीटर ऑयल इसके अंदर आता है। और जो इसका वजन जो सबसे इसका खास फीचर है 4.5 kg इसका वजन है। आप ये जो देख रहे हैं दोस्तों ये इसके एयर वेंट है जो मोटर को ठंडा रखते हैं और यह ज़्यादा गर्म नहीं होता, जैसा मेरा एक्सपीरियंस इसके साथ रहा है। और भी फीचर है वो मैं आपको बताता चलूँगा। ये इसके पोर्ट हैं हाफ का और 1/4 का। दोस्तों यह पावरफुल है, कूलर रनिंग यानी कि ज़्यादा गर्म नहीं होता, लो डेसिबल यानी कि इसकी आवाज़ बहुत ही कम है। आवाज़ कम ज़्यादा होती है दोस्तों स्पीड के साथ। और फैन कूल्ड मोटर है दोस्तों, इसमें मोटर एयरवेंट जो मैंने आपको दिखाए थे, इसका साइड ग्लास है, काफ़ी अच्छा साइड ग्लास है, ट्रांसपेरेंट अच्छा है। आप देख सकते हैं काफ़ी लाइट वेट है। हम काम पर ले जाते हुए इसको अपने टूल बॉक्स में भी डाल सकते हैं।
और यही वो इसका जो सबसे स्ट्रॉन्ग सकारात्मक फीचर है वो यही है कि काफ़ी हल्का है वजन में। दोस्तों इसका डाटा मैंने आपको बताया और मैंने इसके साथ इस सिस्टम को वैक्यूम किया, मेरे को इसका रिजल्ट ठीक प्राप्त हुआ। आप सभी का अपना अपना एक्सपीरियंस हो सकता है। जैसे एक दोस्त ने बताया कि यह डीसी मोटर का है जिसमें कार्बन होते हैं, अगर इसका आर्मेचर जल जाता है तो पंप को आसानी से रिपेयर नहीं करवा पाते। लेकिन इन्होंने यह भी कहा है कि अगर आप रिपेयर करवाना चाहते हैं तो हमसे संपर्क कर सकते हैं। वो कमेंट्स आपको मेरे पीछे वाले वीडियो में मिल जाएगा जो एक वैक्यूम से ही संबंधित है। और इसका जो सबसे सकारात्मक पहलू है वो है इसका वजन में हल्का होना, जिससे आप इसे आसानी से ट्रांसपोर्टेशन कर सकते हैं। और दोस्तों यह अमेजन पर भी आपको मिल जाएगा, 9523 का लगभग इस पर अमेजन पर यह आपको उपलब्ध होगा। और आप अन्य बाज़ार में भी इसको इसके रेट के बारे में जान सकते हैं, तभी आप इसे ख़रीदें। तो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं। फिर से मैं आपके इसके कुछ मेन फीचरों के बारे में बता देता हूँ। यह 1.5 CFM का double stage rotary vane vacuum pump है। ये इसके एयरवेंट है जो आप सामने देख रहे हैं। यहाँ से ये हवा लेता है इस मोटर को ठंडा रखने के लिए। और सबका अपना अपना एक्सपीरियंस होता है, जैसा एक एक्सपीरियंस दोस्त का था वो मैंने आपको बता दिया। फिर भी आप इसे ऑनलाइन खरीद सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और इससे पहले मैंने वैल्यू के वैक्यूम पंप पर भी एक वीडियो बनाया था, उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। आप हर जगह रेट को ट्राई करके ही कोई भी अपना स्पेयर पार्ट ख़रीदें। जब आपको संतुष्टि हो जाए तभी वो ख़रीदें, चाहे ऑनलाइन अगर आपको सस्ता लगता है तो वहाँ से ख़रीदें, अन्यथा आप बाज़ार से भी इसे ले सकते हैं। इसके जो सभी नकारात्मक सकारात्मक पहलू थे वो मैंने आपको बता दिए। वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। मैं आपको आगे भी ऐसे ज्ञानवर्धक वीडियो आपके लिए आता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।